नमस्कार दोस्तों, देश की राजनीति में इस समय चर्चा हो रही है कि अरविंद केजरीवाल इस समय कांग्रेस के साथ गलबैया कर रहे हैं। अरविंद केजरीवाल की योजना यह है कि वो कांग्रेस के साथ समझौता कर लें, INDIA जो बना है उसका हिस्सा बन जाएं और उसके बाद पंजाब और दिल्ली में कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ें। ये बहुत ही अप्रत्याशित और चौंकाने वाला डिसीजन हुआ है। इसमें लोगों का यह भी कहना है कि राहुल गांधी और कांग्रेस भी झुके हैं और अरविंद केजरीवाल के सामने भी एक ऐसा प्रश्न है जो अब से कुछ महीने पहले तक नहीं था। दिल्ली ऑर्डिनेंस के मुद्दे पर जो कुछ हुआ parliament में, वो लोकसभा में पास हो चुका है, राज्यसभा में पास हो ही जाएगा। दिल्ली में और दिल्ली ऑर्डिनेंस को लेकर जो कुछ भी राजनीति हुई उसमें यह एक बड़ा बदलाव आया कि इसी बहाने कांग्रेस और आम आदमी पार्टी जैसे दो विरोधी धड़े एक मंच पर आ गए। ये एक बहुत बड़ा चौंकाने वाला बदलाव हुआ है। अब ये तो समय बताएगा कि ये कितने समय तक सस्टेन कर पाता है, कितने समय तक ये टिक पाता है। लेकिन इस बीच दो चीजें बहुत बड़ी महत्वपूर्ण हो रही हैं जिन्हें अरविंद केजरीवाल भी भूल गए हैं, आम आदमी पार्टी भी भूल गई है और शायद मीडिया वाले भी भूल गए हैं कि अरविंद केजरीवाल के दो खासम खास लोग जेल में बंद हैं, तिहाड़ जेल में बंद हैं ईडी और सीबीआई के मामलों में, सत्येंद्र जैन और Manish Sisodia. और सत्येंद्र जैन तो बीमार हो चुके हैं, उनका ऑपरेशन भी हो चुका है, उन्हें जमानत, अंतरिम जमानत मिली थी ऑपरेशन करवाने के लिए, उसमें उन्हें रिलीव भी मिला। इस बीच उनकी याददाश्त चले जाने की भी खबरें आई, उनकी मसाज का वीडियो वायरल हो गया कि वो तिहाड़ में किस तरीके से कैदियों से मसाज कराते हैं, पता नहीं क्या क्या हो गया। दूसरी ओर आरोप ये तक लग गए कि सुकेश चंद्रशेखर नाम का ठग कि मैंने राज्यसभा सीट के लिए आम आदमी पार्टी को 50 करोड़ रुपए दिए थे, ये तक आरोप लग गए। लेकिन अरविंद केजरीवाल अपनी धुन में मगन हैं और अपने आप को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वो बेचैन है। अब देखिए, Manish Sisodia के बारे में मैं बात करना चाहूंगा। Manish Sisodia संघर्ष के दिनों के साथी हैं अरविंद केजरीवाल के, और उनकी दुर्गति इतनी बुरी कराई है कि अभी कोर्ट में Manish Sisodia ने यह अपील डाली कि साहब मेरे सारे खाते ईडी ने सीज कर दिए हैं और मैं अपनी जो विधानसभा के सदस्य के रूप में, यानी कि विधायक के रूप में जो मुझे सैलरी मिलती है उसके पैसे भी मैं नहीं निकाल पा रहा हूं, मेरी बड़ी समस्या है, मेरी पत्नी बीमार है, मुझे अंतरिम जमानत दी जाए। बहुत बड़ा इश्यू है ये।
मैंने, मैं नहीं जानता कि इस देश में किसी विधायक या किसी सांसद ने इस तरह की मार्मिक अपील की हो कि साहब मैं अपनी सैलरी नहीं निकाल पा रहा हूं और मुझे राहत दीजिए कि मैं सैलरी निकाल पाऊं और अपनी पत्नी का इलाज करवा पाऊं। उनकी पत्नी का इलाज कराने के लिए उन्हें जब जमानत दी गई थी तो जिस दिन वो अपनी पत्नी से मिलने के लिए पहुंचे थे, जमानत तो नहीं थी, उन्हें मिलने की छूट दी गई थी। जिस दिन पत्नी से मिलने पहुंचे थे वो उसी दिन हॉस्पिटल में एडमिट हो गई थी, बेचारे मिल नहीं पाए थे। उसके बाद कोर्ट ने यह कहा उनसे कि साहब आपको जो है आपकी पत्नी की स्थिति ऐसी नहीं है कि आपको ही जमानत देनी पड़ेगी, आपकी जगह कोई और भी उनका रख रखाव कर सकता है, नर्सिंग स्टाफ कर सकता है, आपके परिवार का कोई सदस्य कर सकता है, और उनको अंतरिम जमानत नहीं मिली थी। अब जो दो Latest चीजें हैं उन पर मैं आपका फोकस करना चाहूंगा कि साहब किस तरीके से Manish Sisodia लाचार की स्थिति में है। राउज एवेन्यू कोर्ट स्थित न्यायाधीश एम के नागपाल की अदालत ने दिल्ली शराब घोटाले के मामले में तिहाड़ जेल में बंद Manish Sisodia के वकील ने सुनवाई के दौरान खाते से पैसा निकालने की अनुमति पर बहस के लिए अगली तारीख मांगी है कि साहब हमें पैसा निकालना है, और अदालत ने सुनवाई के लिए 25 अगस्त की तारीख दी है। सिसोदिया के बैंक खाते से पैसे निकालने की अनुमति मांगने वाली याचिका पर कल यानी फ्राइडे को सुनवाई हुई और उसी दौरान उन्होंने कहा कि मेरे खाते, बैंक खाते ईडी ने फ्रीज कर दिए हैं, इसकी वजह से मैं अपना विधानसभा का जो, अ, वेतन है वो नहीं निकाल पा रहा हूं। तो अदालत ने कहा कि आप विधानसभा के वेतन के लिए एक नया बैंक खाता खुलवा लीजिए और आवेदन के लिए अदालत ने नया बैंक खाता खोलने की अनुमति भी दी है। सिसोदिया के वकील ने 31 जुलाई को याचिका दायर कर अदालत से सिसोदिया की अपनी पत्नी के इलाज और अन्य घरेलू खर्चों के लिए बैंक खाते से कुछ रुपए निकालने की अनुमति मांगी थी और कोर्ट ने सिसोदिया की अर्जी को सुनने के बाद मामले को 4 अगस्त के लिए सूचीबद्ध कर दिया था, यानी कि कल। और अदालत ने कहा कि उनकी पत्नी की तबीयत सही नहीं है। Manish Sisodia ने जो अपना पक्ष रखा कि मेरी पत्नी की तबीयत सही नहीं है, इलाहाबाद अस्पताल से इलाज चल रहा है, पैसे की जरूरत होती है, उन्हें जरूरत है, ईडी द्वारा खाता फ्रीज किए जाने की वजह से वो पैसा नहीं निकाल पा रहे हैं, तो उन्हें पैसा निकालने की अनुमति दी जाए। ये स्थिति मैंने दोस्तों कम से कम इस देश में पहली बार किसी जनप्रतिनिधि की देखी है। दूसरी ओर इनकी अंतरिम जमानत याचिका पर भी सुनवाई चल रही है और सिसोदिया ने अपनी पत्नी की बीमारी के आधार पर अंतरिम जमानत मांगी थी। कोर्ट ने मामला अब 4 सितंबर तक यानी कि पूरे एक महीने तक स्थगित कर दिया है और कहा है कि जब वो आपकी जो रेगुलर बेल वाली जो याचिका है जब उस पर सुनवाई होगी उसी के साथ आपकी इस पर भी सुनवाई की जाएगी। दोस्तों मेरे कहने का मतलब सिर्फ यही है, हम लोगों को ऐसा नजर आता है कि साहब ये जो नेता लोग हैं बड़े प्रिविलेज्ड हैं, बड़ी इनको सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन कम से कम, अ, दिल्ली के जो Manish Sisodia जी हैं उन्होंने अगर सही मायने में, अ, इस तरह की कोई अपील की है कि साहब मुझे बैंक खाता से पैसा निकालना है अपना, तो आम आदमी पार्टी का विधायक ही कर सकता है ऐसा। इस देश के बाकी विधायक जो हैं वो उनकी हैसियत कम से कम इतनी तो जरूर बनी रहती है कि वो अपनी पत्नी का, अपने परिवार का खर्चा उठा सकें। अब मुझे <clears throat> यहां एक सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या Manish Sisodia जमानत के लिए इस तरह की बातें कर रहे हैं? क्या वो एक विक्टिम कार्ड प्ले कर रहे हैं? आपको याद होगा कि जब Manish Sisodia की जमानत पर पहले लगभग एक डेढ़ महीने पहले याचिका पर सुनवाई होनी थी तो सारी दिल्ली में अरविंद केजरीवाल ने पोस्टर लगवा दिए थे कि we miss you Manish, Manish ji, कि मनीष जी हम आपको मिस कर रहे हैं, आपके बिना दिल्ली का डेवलपमेंट रुक गया है। और वो पूरे उस रास्ते पर लगाई गई थी जहां पर अदालत के जज अपनी गाड़ी से गुजरते होंगे या अदालत की तरफ जाने वाले जो रास्ते थे दिल्ली के खास खास चौराहों पर वो होर्डिंग्स लगाए गए थे। इस तरीके से अदालतों से जमानत कराने की जो चालबाजी है वो सिर्फ और सिर्फ अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी ही कर सकती है। शायद यही वजह है बार-बार इनकी जमानत याचिकाएं खारिज हो रही हैं। लोअर कोर्ट से हुई, हाई कोर्ट से हुई, सब जगह से खारिज हो रही हैं, सुप्रीम कोर्ट तक मामले जा पहुंचे हैं। तो ऐसी स्थिति में एक बात और भी स्पष्ट हो जाती है कि ये जो आम आदमी पार्टी वाले हैं इनके पास तमाम तरह के हथकंडे हैं। ये किसी भी हद तक नीचे जा सकते हैं, किसी भी हद तक कोर्ट को, हमारी अदालत को, हमारी मशीनरी को, हमारे जो आईएएस ऑफिसर्स हैं, प्रशासनिक अधिकारी हैं, उन सबको बहला सकते हैं, फुसला सकते हैं, उनको गुमराह करने की कोशिश कर सकते हैं। देश में आपने कभी सुना है कि किसी मुख्यमंत्री ने अपने आवास पर किसी कैबिनेट सचिव को बुलाया हो, किसी आईएएस अधिकारी को बुलाया हो और उसे अपने विधायकों से पिटवाया हो? ये अरविंद केजरीवाल कर चुके हैं। जो आम आदमी पार्टी बनाई है जिन्होंने, जिन्होंने कहा है कि हम आम आदम, आम आदमी की एस्पिरेशंस जो होती हैं, उनकी जो महत्वाकांक्षाएं होती हैं, उनके आधार पर हम काम कर रहे हैं, उनके लिए हम काम कर रहे हैं, उनसे ऐसी उम्मीद। जिस राजनीतिक पार्टी को आप कल तक गालियां देते उसी के साथ आप गठबंधन की बातें कर रहे हैं, तो इससे ज्यादा खराब स्थिति इस देश की राजनीति में मैंने तो साहब आज तक नहीं देखी। यही वजह है कि अदालतें भी अब अरविंद केजरीवाल, Manish Sisodia, सत्येंद्र जैन, इन सब के जो ढकोसले हैं, इन सब के जो प्रपंच है, वो अच्छी तरीके से समझ गई है और इसीलिए इनको जमानत नहीं मिल रही है। ये बहुत हास्यास्पद है कि आप कह रहे हैं कि मुझे अपनी सैलरी निकालनी है, मुझे अपनी पत्नी का इलाज करना है, इसलिए मुझे जमानत दे दीजिए। कोर्ट कह रही है कि अब उनकी स्थिति स्थिर है, आपको जमानत की जरूरत है ही नहीं, उनका इलाज ठीक ठाक चल रहा है। लेकिन Manish Sisodia कुछ ना कुछ हथकंडे अपना रहे हैं और इसमें सबसे बड़ी अजीबोगरीब बात यह है कि उनकी पार्टी के जो साथी हैं, उन्होंने उनको अकेला छोड़ दिया। राघव चड्ढा ने परिणीति चोपड़ा के साथ सगाई कर ली, उनके दो दो साथी अंदर बंद हैं। ये कैसे साथी हैं? दूसरा साथी मुसीबत में है, उसकी जमानत नहीं हो रही है और आप शादी कर रहे हैं, पार्टियां कर रहे हैं, आप विपक्ष की राजनीति कर रहे हैं, आप भगवंत मान का प्राइवेट प्लेन लेकर सारे मुख्यमंत्रियों से समर्थन मांग रहे हैं, पूरे देश का भ्रमण कर रहे हैं, आपके साथियों की जमानत के लिए आप कुछ नहीं कर रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ अरविंद केजरीवाल जैसा शख्स ही कर सकता है। मुझे लगा कि इस पहलू को भी आपके सामने लाया जाना चाहिए। वैसे तो मैं अरविंद केजरीवाल और उनकी राजनीति को अपने इस चैनल पर अक्सर एक्सपोज करता ही रहता हूं। ये अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा और इसे जितना मैक्सिमम आप शेयर कर सकते हैं शेयर जरूर कीजिएगा। और खासतौर से अगर आप दिल्ली के रहने वाले हैं तो मुझे अपना कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट लिखकर उसमें मुझे अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। मुझे आपका इंतजार रहेगा। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।